चलिए आज हम पढ़ेंगे देशन बिल्डर्स राष्ट्र निर्माता इस पार्ट को मैं पूरा किलियर करूंगा दस मिनट का वीडियो है करपया पूरा देखेगा और इसके बाद इस पार्ट में कुछ बचे गई नहीं सारा का सारा निचोड इसी 10-12 मिनट में आपका निकल क्या जाएगा दिहां से देखिए तो राल्फ वाल्व एनवारसर ने इसको लिखा हुआ है क्या लिखा है नाट गोल्ड बट वल्ली में का अनमेक अप्यूपल ग्रेट अंड इस्ट्रांग नन संपत्ति नहीं बट बल्कि वल्ली में का अनमेक कि वल लोग ही बना सकते हैं अप्यूपल माने होता है एक राष्टर को ग्रेट अंड इस्ट्रांग मने महान और ताकतवर मैं हूफ आर टोथा एंड अनर ससिक ऐसी लोग जो सच्चाई और इमानदारी का पालन करते हो इस्टेंड फास्टेंड सफरलांग ऐसी लोग जो कश्ट सहते हुए भी सच्चा और महान बना सकते हैं बलकि उसकी धन समपदा नहीं अन्त में ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज नीचे चला लाल रंग का सब्सक्राइब बटन उसको दबा देना और उसको दबाने से घंटी आ जाएगी और उस घंटी को भी दबारना है अगला प्रस्ण है फू इस दा कंपोजर आप दिस प्वैम इस कविता का रचईता को नहीं है ज्यान लेंगे परिशाओं में पैसेज उपर लिखे आता है और उसके नीचे ये प्रस्ण दिये होते हैं उनके उत्तर आपको लिखने होते हैं तो इसके रचईता यानि की कंपोजर है आनसर लिखा है आप इसको लिख सकते हैं रभलू एमर्सण इस कविता के लेखक हैं या आथर न लिखे यहां पे सीधा सीधा कंपोजर लिखे lending R. W. Emerson is the composer of this poem. या इसे दूसरी तरीके से भी लेख सकते हो आप, कैसे अंसर है? दायबाब नोटेट, लाइन साफ वेटरी, हैव बीन कम्पोजड बाई R. W. Emerson. उपर लेखी हुई पंक्तियां, आप वेटरी मने होता है कविता की, हैव बीन कम्पोजड रचित किये गई है, यानि की रचना की गई है, किसके दौरा बाई मेंस दौरा R. W. Emerson. R. W. Emerson निन की रचना करी है, तो ठीक है? वैसे आथर मेंस लेखाक होता है, कम्पोजर माने रचाइता होता है, रचना करने वाला. तो आप कम्पोजर ही का प्रियोग करें, आथर मेंस तौर लेखाक होता है, कविता लिखी नहीं जाती, कविता, कविता रची जाती, रचना होती ही कविता की, चलिए ठीक है, आगे देखिए. अगला कोस्टन हो सकता है, परिच्छाओं में आ सकता है, उसकी नीचे लिख करके क्या सकता है, राइट दा टाइटिल आप दा प्वेम, फ्राम हो इस दा अबनोटे इस्टेंजा है जिससे ये उपर लिखा हुआ पैराग्राफ इस्टेंजा लिया गया है, तो कविता का न अगला कोस्टन है, अगला कोस्टन है, वाट इस दा मीनिंग आफ प्यूपल इन दा सिकेंड लाइन, तांसर होगा, दा मीनिंग आफ दा वर्ड प्यूपल इज अनेशन, एक प्यूपल सब्द का अर्थ है, अनेशन, एक राष्ट्र, इसी तरह के प्रस्ण है, पैसे की नि देशे दिये होते हैं और उनके आपको उत्तर लिखने होते हैं तो ठीक है आप लिग लेंगे बड़ा हराम से लिग लेंगे अगला प्रिशना है किस प्रकार की लोगों की जरूरत है एक देश को महान और सक्तिसाली बनाने के लिए किस प्रकार की लोगों की आउशकता है तो आप इसे पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा दोनों नीचे के लाइन क्या लिगा हुआ है मिन हूँ फार टूथ हैंड अनर्ससिक, स्टेंड फास्टेंड सफर लांग, आर नीड़ेट टू मेंक अनेशन ग्रेट अंड इस्ट्रांग, ऐसे लोगों की जरूरत है एक देश को महान और मजबूत अर्थात सक्तिसाली बनाने के लिए अगला प्रस्चन अमकर देशा है क्या है अगला प्रस्टन है और प्वयंट उट्ट ना राइमिंग वार्डस इंद आई बनोटे इस्टेंड लाइन वर्डस क्या होता है यह ए रैमिंग वर्डस होता है जो आखरी सब्द निकलते हैं कभीता के वह एक जैसी होँ जो rhyming words होते हैं वो कविता के जो पंगिति के अंत में जो सब्द होता है तो कांत जिसे कहते हैं वो एक जैसा हो जैसे की उतर देखिये rhyming words in the above noted stanza are make and sick make sick and strong and long strong and long अगर यह मेरे वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं तो क्रप्या सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नी जाएगा और एक लाइक कर दिया करें ताकि हमें मोटिवेशन मिलता है मैं इससे भी अच्छा करने का प्रयास करोंगा ओके अगला प्रस्ण हो सकता है what makes a nation great and strong क्या चीज़े किसी राष्टर को महान और सक्तिसाली बनाती है मेक्स प्रेजेंट इंडेफिनित के प्रिवग हुआ है present and definite तो आपको उत्तर भी indefinite में ही देना है present and definite में हमने लिखा है उत्तर आंसर नाट गोल्ड बट वल्ली मेन एक अनेशन ग्रेट एंड श्ट्रांग धनसमपत्ति नहीं किसी देश को उसके लोग ही महान और सक्तिसाली बनाते हैं धनसमपता नहीं बलकि उसके लोग ही उसे महान बनाते हैं ठीक है? तो अगला पैसेज नमबर दो आगे देखते हैं सेकंड पैसेज ब्रेव मेन वो वर्क वाइल अधर स्लीप वो डेयर वाइल अधर फ्लाई देविल्ड आ नेशन स्पिलर डीप एंड लिफ्ट देम टू दाइ स्काई बहादूर लोग जो वो वर्क करते हैं काम करते हैं वाइल अधर स्लीप जबकि दूसरे लोग सोते रहते हैं वो डेयर वाइल अधर फ्लाई तो किसी भी परिस्थिती का डट के सामना करते हैं जबकि दूसरे लोग भाग जाते हैं वे ही लोग आगे लिखा हुआ and lift them to the sky और उसे आस्मान की उचाई तक उचा कर देते हैं अर्थात उसकी अस्पताका को आस्मान तक पहुंचा देते हैं तो चलिए देखते हैं आगे इसके नीचे क्या प्रस्न हो सकते हैं उन प्रस्नों को आप देखें अगला प्रस्न है इस पैसेज में या इस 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 इसेज़ा में आदमी के किन गुड़ों का वरणम किया गया है तो उत्तर लिखा हुआ है क्वाल्टी जाफ ब्रेव में आर दियर हाड़ वर्क एंड करेज बहादुर वेक्ति का जो गुड़ होता है बहादुर वेक्ति के जो गुड़ होते हैं उनका हार्ड वर्क और साहस साहस और कठिन परिश्नम ही उनका गुड़ होता है अगला प्रश्न है जो संभावित हो सकता है पेपर्स में किसी भी राष्टर को कैसे मजबूत बनाया जा सकता है तो उत्तर देखिए अनेशन कैने बिल्ट स्ट्रांग बाई मेकिंग इट्स फाउंडेशन साली डेंड स्ट्रांग एक राष्टर को सक्तिसाली बनाया जा सकता है उसके नियू को मजबूत और ठोस करके तो फिर आगया राइमिंग वर्स तो राइमिंग वर्स आप जानते ही है पाइnt आउट राइमिंग वर्स इंद एबरमटेज्ट इस्टेंग जा तो आपको इस आले इस्टेंग वर्स लिखने है तो क्या हो सकते है राइमिंग वर्स देिए लीप राइमस विद डीप and fly rhymes with sky sleep rhymes with deep or fly rhymes with sky यानि कि sleep, deep, fly, sky एक जैसे सब्दे निकालने हैं तो ये इसके rhyming words है तो मैं आसा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा और बहुत ही आपके लिए उप्योगी भी होगा अगला प्रश्न है राष्ट की नियू को कौन मजबूत बनाता है तो सभी में तो तुम्हें यही लिखना है कि बहादुर और सासी लोग तो इसके भी उत्तर में आपको यही लिखना है आप हू को हटा दीजिए हू वाले प्रस्नों में आप हू को हटा दीजिए और हू की जगे पर क्या लिखना है ब्रेव में बिल्ड अनेशन्स पिलर डीप बहादुर व्यक्ति किसी राष्ट की नियू को मजबूत बनाते है बहादुर लोग क्या करते हैं जब दूसरे स्वया करते हैं जब दूसरे स्वया करते हैं उससे में बहादुर लोग क्या करते हैं तो चलिए इसका उत्र देखते हैं आंसर है ब्रेव में डू द वर्क बहादुर लोग काम करते हैं आई, तहुं समझ गया हैॉ बहादूर लोग उस समय भी काम करते हैं कि हम दूसरे लोग कऱते हैं। लोग नम्मे समय तक किस तरह ऐसे कस्ट सहते हैं। क्श्ट क्यों सहते हैं ? उत्तर है प्यूपल सफरलंग, फार, टूथ, एंड, अनर। लोग, सच्चाई और इमांदारी के लिए कश्ट सहते हैं सच्चाई और सम्मान के लिए। इज सम्मान आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो कृपया इसे लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए निवाद